हेलो दोस्तों, आज बनाएँगे भुने हुए टमाटर की टेस्टी चटनी, जो रोटी पराठा सबके साथ बहुत अच्छी लगती है। पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ Like, Subscribe, Share ज़रूर करें। हेलो दोस्तों, मैं अंजू स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi में। टमाटर की चटनी बनाने के लिए चार टमाटर लिए हैं, चार से पाँच हरी मिर्च लिए हैं, एक प्याज लिए है, थोड़ा लहसुन लिया है। टमाटर के ऊपर थोड़ा थोड़ा तेल चारों तरफ़ लगा देंगे। सारे टमाटर पे इस तरह ही तेल लगा देंगे। हरी मिर्च पे भी ऊपर से तेल लगा देंगे, इससे ये भुनने के बाद अच्छे से इनका छिलका निकल जाता है। गैस को स्लो करके उस पर टमाटर को रख के भून सकते हैं, या इस तरह की जाली हो तो उसे भी ले सकते हैं आप। टमाटर को इस तरह बार बार पलटते रहें, वरना ये एक तरफ़ से जल जाएँगे। टमाटर को इस तरह घुमाते हुए चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेंगे। जो टमाटर सिक गया उसे निकाल लेंगे और बाकी टमाटर को बचे हुए को सेक लेंगे। सारे टमाटर अच्छे से भुन गए। अब प्याज, हरी मिर्च, लहसुन को भी भून लेंगे। इन्हें भी इस तरह बार बार घुमाते हुए अच्छे से सेक लेंगे। लहसुन, हरी मिर्च जल्दी सिक जाएँगे। प्याज को सिकने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए हम इसी हिसाब से इन्हें पलटते हुए अच्छे से सेक लेंगे। आप इनकी जगह मोटी वाली मिर्चों का भी यूज़ कर सकते हो। जब ये सब अच्छे से सिक जाएँगे, इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद इन्हें छीलेंगे। लहसुन प्याज भी अच्छे से भुन गया है, अब इन्हें ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही इनका छिलका उतारेंगे। इस तरह इनका छिलका उतार देंगे। बहुत ही आसानी से उतर जाता है इनका छिलका और बहुत ही अच्छी लगती है ये चटनी। एकदम भुने हुए अच्छे टमाटर की इनमें स्मोकी सी खुशबू आती है। इसी तरह हरी मिर्च को भी छील लेंगे। ये भी बहुत आसानी से छिल जाती हैं, ऊपर से एक परत सी उतर जाती है इनके। मिर्च को छीलने के बाद इनका डंठल हटा देंगे। इसी तरह लहसुन को भी छील लेंगे और प्याज का भी ऊपर से छिलका उतार देंगे। प्याज को छीलने के बाद इसका ऊपर वाली जो टोपी सी होती है इसे इस तरह हटा देंगे। टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन सब छिल गया है। अब एक किस तरह का चॉपर लेंगे। आप इसे मिक्सी में ना पीसें, मिक्सी में पीसने से इसका स्वाद वो नहीं रहता। आप चाहें तो उसकी जगह पटेटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं, या फिर टमाटर को हाथ से मैश कर दीजिए, प्याज को इसमें बारीक बारीक काट दीजिए। अब टमाटर की भी ऊपर की ये डंडी हटा देंगे और इन्हें भी इसमें काट के डाल देंगे। पहले एक टमाटर डालेंगे, फिर बाद में बाकी टमाटर को डाल देंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। जब ये अच्छे से पिस जाएगा, बचे हुए टमाटर को भी इसमें काट के डाल देंगे। ढक्कन लगा के इसे भी बारीक चॉप कर लेंगे। इसे चॉप करने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया लेंगे, उसे अच्छे से धो के साफ़ करके डंडियों सहित इसे मोटा मोटा काट के इसी में डाल देंगे और इसे भी इसके साथ ही बारीक काट लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से बारीक चॉप कर दिया है। चाहें तो इसी तरह इसमें जीरा पाउडर और नमक मिला के खा सकते हैं या थोड़ा सा तड़का लगा सकते हैं। एक पैन गैस पे रखेंगे, उसमें डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। तेल को हल्का धुआँ आने तक अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा, गैस को स्लो करके उसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसे हल्का भूनने के बाद टमाटर प्याज की चटनी को डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट के लिए इसे इस तरह ही स्लो गैस पे चलाते रहेंगे। अब इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे, थोड़ी सी हींग और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट में ही चटनी बन के तैयार हो जाएगी। गैस को यहाँ पे बंद कर देंगे। चटनी हमारी बन गई है, आप इसे अलग बर्तन में निकाल लीजिए। इतनी अच्छी लगती है चटनी कि आप अपने आप को रोक ही नहीं पाएंगे। आप दो रोटी खाते हैं तो ज़रूर चार रोटी खाएंगे और बहुत ही टेस्टी चटनी लगती है ये। तो एक बार ज़रूर बना के देखें, सबको ये बहुत पसंद आएगी। आप इसे रोटी पराठा किसी के भी साथ खाएं, बहुत अच्छी लगेगी। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ Like Subscribe Share ज़रूर करें। धन्यवाद।